हेलो एवरीवन, वेलकम टू SSC स्कोलर्स सो गाइज, Air Force X&Y ग्रूप का जो एक्जाम मार्च 2021 में होने वाला है उसके लिए हम न्यू बैचीज स्टार्ट करने वाले हैं याने, इन टेक 1 2022 के लिए हम न्यू बैच स्टार्ट करने वाले हैं हर बार की तरह सबसे पहले हम इंग्लिश का बैच स्टार्ट करेंगे उसी से रिलेटीड डीटेल्स माज आपके साथ शेर करने वाला हूं कि उस बैच के अंदर हम क्लासिज कैसे अरेंज करेंगे किस तरीके से हम पढ़ेंगे इस बार का हमारा टार्गेट क्या रहने वाला है एंड वो टार्गेट हम अचीव कैसे करेंगे पिछली बार के अगर बात की जाए इंग्लिश की तो हमारा टार्गेट था 16 प्लस मार्क्स का एंड काफ़ी सारे केंडिडेट्स ने अपना रिजल्ट मेरे साथ शेर किया तो मैंने देखा कि मोस्टली स्टुडेंट्स जो थे हमारे एस्परेंट्स जो थे उनके 16 प्लस मार्क्स थे इंग्लिश के अंदर यानि हमने जो टार्गेट सेट किया था हमने अचीव भी किया सेम इस बार भी हम अपना टार्गेट रखेंगे बट थोड़ा सा इंप्रूव करके यानि इस बार का हमारा टार्गेट होने वाला है 17 प्लस मार्क्स का सो इस बार इंग्लिश के अंदर हमको 17 प्लस मार्क्स स्कोर करने हैं अब वो marks हम कैसे score करेंगे, उसके लिए कैसे पढ़ाई करेंगे, study करेंगे, वो सब हम आज के वीडियो में discuss करने वाले हैं, यानि complete strategy, complete batch, कैसे run होगा, कैसे हम पढ़ेंगे, वो सभी discuss करेंगे, इंगलिश का batch सबसे पहले start होगा as usual, जैसे हर बार होता है, इस बार भी इंगलिश का batch ही start होगा, इंगलिश की बात कर रहे हैं, तो देखें, इंगलिश के अंदर आपके 3 sections होते हैं, comprehension, grammar and vocabulary, तीनो sections को मिलाकर आपका 20 marks का paper जो है, वो आता है Air Force X and Y Group के exam में, अब अगर हम vocabulary को हटा दें, तो यह जो दो section हैं आपके, comprehension and grammar, यह दो section मिलकर around 16 to 17 marks का paper तयार होता है, यहां से, clear, बचे हुए जो 3 to 4 marks हैं, वो vocabulary के होते हैं, तीनो ही sections important हैं, तीनो ही sections को हम पढ़ेंगे, लेकिन होता क्या है, vocabulary के अंदर surety नहीं होती, कि आपने जो words पढ़े हैं, वो आएंगे exam में, जरूरी नहीं है, हो सकता है कोई अलग word आजाएं, तो आपने जितनी मेहनत की वो बेकार, तो हम क्या करेंगे, vocabulary पर हम focus कम करेंगे, हम focus करेंगे ये दो sections पर, comprehension and grammar, क्यूंकि अगर आप comprehension और grammar को पढ़ लेते हैं, तो यहां से surety होती है, कि question अगर आएगा, तो आप उसको करेंगे ही, आपको marks मिलेंगे ही, मिलेंगे, clear, 16 to 17 marks का ये दो sections होते हैं आपके, तो यहां से आपका कम से कम, अगर 17 marks का है, तो आपका 16 marks आपको score करने है, अगर 16 marks का है, तो 15 marks score करने है, यहां पर कोशिश कीजिए, जितने जादा आप score कर सकें, clear, vocabulary के अगर बात की जाए, तो vocabulary के लिए हमने एक series बना रखी है, word power made easy की, एक vocabulary की book है, जिसके अंदर 12 chapters है, 12 chapters complete मैंने आपको करा रखे हैं, 12 videos हैं, वो अगर आप कर लेते हैं, तो आपका vocabulary complete, especially अगर आप Air Force X and Y group के लिए vocabulary पढ़ना चाहते हैं, then वो playlist आपके लिए best है, वो book आपके लिए best है, so vocabulary आप वहां से complete कर लेंगे, बच्चा आपका comprehension and grammar, comprehension के म पतलब आप जानते हैं, unseen passage, अब unseen passage का मैं आपको एक वीडियो दे दूँगा, एक lecture दे दूँगा, जिसमें मैं आपको बता दूँगा किस तरीके से आपको passage को पढ़ना है, किस तरीके से answers देने है, question के, बाकि जब हम practice set, जो हम करते हैं, जब हम practice करेंगे, तो उसके अंदर daily हम एक unseen passage भी solve किया करेंगे, तो वहाँ से आपकी practice हो जाएगी, आपका vocabulary हो गया, comprehension हो गया, बचा आपका grammar, grammar पर हमें बहुत ही ज़ादा focus करना है, क्योंकि आपका major part है grammar, fillers हैं तो grammar, error sporting है तो grammar, major part आपका कौन contain करता है, grammar, so grammar आपको बिल्कुल अपनी इस तरीके से तयार कर क्योंकि English आपका gaining subject है, चाए X group हो चाए Y group हो, बाकी जो subjects हैं उनके मुकाबले English काफी easy है और scoring भी है, English के अंदर आप 19 out of 20 या 20 out of 20 भी ला सकते हैं, जबकि बाकी जो sections हैं, जैसे X group की बात की जाए तो physics, mathematics, उनमें ऐसे chances कम होते हैं, full marks लाने के, या Y group के अगर बात की जाए तो रागा के अंदर आप full marks नहीं ला सकते, English क्या है, एक scoring subject है, तो इसमें आप जितना score कर सकते हैं, उतना कीजे, होगा क्या यह आपकी merit को improve करने में आपकी help करेंगे, तो हमें अब focus किस पर करना है, grammar पर, grammar की अगर बात की जाए, तो grammar के अंदर आपके total 15 chapters हैं, यह सभी 15 chapters हैं आपके syllabus के अंदर, यह सिर्फ और से grammar है, यहाँ पर unseen passage इसमें नहीं है, और vocabulary के synonyms, antonyms वगेरा नहीं है, तो grammar के total कितना है, 15 chapters, यह हमको cover करने हैं, इस batch के अंदर जो हम नया start करने वाले हैं, करेंगे कैसे, 15 chapters हैं, हर एक chapter की तीन classes होगी, जैसे आपको 10 अगर पढ़न tense होता क्या है, present tense क्या है, past tense क्या है, future tense क्या है, क्योंकि इनकी knowledge होना जरूरी है, clear, और जो काफी important चीजें हैं, जो concepts हैं, जो basics हैं, वह मापको एक छोटा सा उसका overview दे दूँगा, उसके just बाद, same video में, हम वो rules करेंगे, जहां से air force के अंदर direct questions बनते हैं, first class हो गई आपकी, then second class में, हम बचे हुए rules को cover करेंगे, यानि दो classes आपकी हो गई, जिन में हमने concept पढ़ा, rules पढ़े, जहां से direct questions आते हैं, air force, exam के अंदर, then third class आपके होगी, quiz, यानि पिछली दो classes में, आपने chapter के बारे में, जितना भी पढ़ा, उससे एक छोटा सा test हो जाएगा, आपकी third class म एक quiz हो जाएगा, छोटा सा test हो जाएगा, इससे क्या होगा, आपने जो पिछले दो classes में चीज़ें पढ़ी, जो chapter पढ़ा, आपको पता चल जाएगा कि वहाँ से आपने कितना कुछ सीख लिया, अब यह जो test होगा, इसके अंदर सभी questions, वो होंगे जो previous year papers में आए हुए ह और बिल्कुल उसी pattern के होंगे, जिस pattern में आपके question exam paper में आएंगे, यानि आपको idea लग जाएगा, कि जो rule आपने पिछले दो classes में सीखें, जो पढ़ें, वहाँ से fillers अगर बनेगा, तो कैसे बनेगा, error sporting का question अगर बनेगा, तो कैसे बनेगा, यह सारी चीज़े, अब उस test क से कम score कर रहे हैं, that means कि आपका chapter अभी clear नहीं हुआ है, जब तक आप 18 score ना कर लें, आपको आगे नहीं बढ़ना, आपको उसी chapter को दोबारा पढ़ना है, दोबारा उसी test को solve करना है, अगर आप 18 marks score कर रहे हैं, यह समझ लीजे कि जो मैं आपको समझाना चाहरा हूं, आप उ जा सकते हूं, यह बिल्कुल surety है, clear, तो किस तरीके से पढ़ना है, यह मैंने बता जिया, total है आपके 15 chapters, हर chapter की 3-3 classes होंगी, 3-3 videos होंगी, यानि total आपकी 40-45 classes के अंदर, 40-45 videos के अंदर, आपका यह syllabus English का complete हो जाएगा, और अगर आपका English की वज़े से अगभी तक जो है selection रोक सकता, अगर किसी और subject की वज़े से मान लीजे, 1% chance मान लीजे, किसी और subject की वज़े से अगर आपका selection रुकता भी है, then, आपको दोबारा English नहीं पढ़ने पड़ेगी, इस बात की मैं आपको guarantee देता हूं, विश्वास दिलाता हूं, clear, English आपका एक बार में clear होगा, और आपका यहां पर syllabus पूरा complete हो जाएगा, English का, then, हम इसके बाद we practice batch वगेरा start करेंगे, हर बार की तरह, उसमें मैं आपको लग बग 50 प्लस practice sets कराऊंगा, English के, अभी बात किसकी हो रही है, सिर्फ और सिर्फ English की, then, हम next subjects की तरफ move करेंगे, जैसे आपका mathematics वा, reasoning होगा, then, हम उ आप से एक चीज बोलना चाहूंगा, देखे, यह जो batch start होने वाला है, इसके लिए आप एक time set कर लीजे, ठीक है, सभी जो हमारे aspirants हैं, जो viewers हैं, सभी comment box में लिखेगा, कि आप किस time online होते हैं, और free होते हैं, यानि उस time अगर मैं class करता हूँ, तो आप तुरंत से class को attend कर ल आप online हो और free हो, फिर मैं उसे time पर आपकी classes कराया करूँगा, कोशिश रहेगी के आपकी classes live हो, अगर live नहीं हो पाई, तो आप जो time बताएंगे, उस time पर मैं आपको exact video दे दिया करूँगा, आपकी class उसे time पर चलेगी, बिल्कुल regularity के साथ आपको पढ़ना है, मैं regular रहू तो हमें भी अच्छा लगेगा, देखे हमें भी खुशी होती है, इस बार हमारे काफी सारे जो पढ़ने वाले बच्चे थे, students थे, जो हमारे SSC scholars के, उन्होंने इस बार exam crack किया है, Y group का जादा crack किया है, as compared to X group, so X group and Y group के जितने भी candidates ने crack किया है, सभी का, मेरे पास उनका data आया, देखे, बहुत खुशी हुई, यह जानकर कि उन्होंने जो है, merit वगेरा clear की है, और बहुत ही जादा, आपके लिए जितनी जादा खुशी की बात है, उससे जादा मुझे खुशी होती है, कि मैंने इस बच्चे को पढ़ाया, उसका selection हुआ है, यह एक बहुत गर्व की बात है, सो मैं यही चीज़ आपके साथ भी देखना चाहता हूँ, जो आप इस बार पढ़ेंगे सभी candidates, मैं यही उमीद लेकर चल रहा हूँ कि आपका भी selection इस बार होगा, clear, सो आपका selection इस बार हो जाएगा, अब फिर मैं बाकी किसको पढ़ाऊँगा, तो यह आपकी जिम्मेदार ही है कि जादा से जादा candidates को हमारे साथ जोड़ें, मैं आपके लिए अपना best दूँगा, पूरा 100% दूँगा, यह जो आपका syllabus है, complete ऐसा करा दूँगा, कि आपको English के अंदर 20 minutes मिलते हैं, question paper solve करने के लिए, 5 minutes के अंदर, ठीक है, 5 minutes के अंदर आप पूरा paper करक इस बात की guarantee है, और सारे सही होंगे, 17 plus का जो हमारा target है, उसको हम achieve करेंगे, जैसे पिछली बार किया था, ऐसे ही इस बार करेंगे, so आपसे जिर्फ यह request है कि जितना जादा हो सके, वीडियो उसको share कीजिए, सभी को बताईए कि हाँ, नया batch start होने वाला है, और जो पुरान की ये classes होंगी, इनके अंदर कोई भी बकवास चीज नहीं, कुछ नहीं, सीधर to the point बाते करेंगे, जो आपका syllabus आना है, जो exam के अंदर आएगा, सिर्फ वही चीज़े मैं आपको बताऊंगा, कुछ भी फाल्त होगी, चीज नहीं होगी, clear, to the point पढ़ेंगे, जितना जल्द box में जरूर लिख दीजिगा कि किस ताइम आप online होते हैं, free होते हैं, वो उससे मुझे पता चल जाएगा, so English का आपका ये यहाँ पर complete हो जाएगा, so that's all for today, have a nice day, thank you.